नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और मैं हूं आपके साथ हरीश असवाल। भारत एट नाइन में आपका स्वागत। हम रोज़ किसी न किसी विषय पर विश्लेषण करते हैं। आज मैंने सोचा कुछ ऐसा जो मुझ पर खुद आप बीती हो मैं आप तक पहुंचाऊं। कई बार क्या होता है कि हम कुछ अच्छे कामों की चर्चा अगर नहीं करते तो वो भी एक तरह का किसी न किसी के प्रति हम अपराध सा कर रहे हैं कि अच्छे कामों को हमने सराहा नहीं और हमेशा ख़राब कामों की चर्चा करते रहे। तो इसी तरह से एक छोटी सी स्टोरी है कि कैसे किसी की मदद अनजाने में हो जाए और किस प्रकार से कौन कर जाए, ये बड़ी बड़ी बात होती है। इसमें कहानी का थोड़ा सा यह है कि एक गरीब माँ बाप का एक बेटा जो कि रहने वाले बस्ती के हैं और बस्ती से उनका लड़का यहाँ पर नोएडा में एक जॉब करने के लिए आता है। लड़के की उम्र 25-26 साल और माँ बाप जिस तरह से अपने बच्चे के लिए जब सेटल हो जाता है तो उसके लिए एक रहती है कि उसकी शादी हो जाए और इस तरह से कहीं विचार आते हैं। तो इधर से ढूंढ चल रही थी उसके लिए एक लड़की देखने की। लड़का अपने करियर में बहुत अच्छा कर रहा था और इसी बीच में एक दिन रात को उस लड़के का एक्सीडेंट हो जाता है और एक्सीडेंट में वो काफ़ी गंभीर रूप से घायल हो जाता है और आनन फानन में उसको अस्पताल ले जाया जाता है, जहाँ पर बताया जाता है कि उसके पेट में स्टेयरिंग लगने के कारण उसके अंदर काफ़ी डैमेजेस हो चुके हैं। अब बूढ़े माँ बापों पे क्या बीतेगी जिनका एक ही लड़का हो, तो आप समझ सकते हैं कि वो बहुत ही ख़राब स्थिति में वो परिवार पहुंच गया और एक महीने तक लगातार यथार्थ हॉस्पिटल में वो अपनी बीमारी से लड़ता रहा, अपने जख्मों से लड़ता रहा, पर अचानक से उसको नमूनिया हो जाता है। गलती से या कहें कि डॉक्टरों की लापरवाही से कहीं ना कहीं उसके साथ उसका ऑपरेशन भी कर देते हैं और ऑपरेशन सक्सेसफुल ना होने के कारण उसकी मृत्यु हो जाती है। लड़के का नाम हर्षित है और ये एक बहुत ही गरीब परिवार से आता है। पिताजी वकील हैं और छोटी बहन है जो बेंगलोर में, जिसकी शादी हो गई है। तो रहा सा बुढ़ापे की लाठी एक हर्षित ही था अब अपने माँ बाप के। तो हर्षित की पुलिस प्रक्रिया शुरू होती है। रात के एक बज रहे थे।
अस्पताल ने कहा कि पहले थाने को इन्फॉर्म करना पड़ेगा, उसके बाद ही हम आपको आपको बॉडी दे सकते हैं। तो हम सब ने जैसे कहा कि आप ही इन्फॉर्म कर दीजिए। तो अब समस्या दो हुई, एक रात के एक बज रहे थे, माँ बाप बिल्कुल टूटे हुए थे और दूसरी तरफ से पुलिस का इंतज़ार चल रहा था। अब अस्पताल से गलती हुई या अनजाने में हुई कि थाने के क्षेत्रों को लेकर विवाद हो गया। एक थाना आता है बिसरख थाना, जहाँ से एक सब इंस्पेक्टर आते हैं और काफ़ी देर बाद वो आते हैं। आने के बाद जब वो सारी स्टोरी सुनते हैं और प्रक्रिया की तैयारी करते हैं तो अचानक से उनको ध्यान आता है कि एक्सीडेंट की मैं लोकेशन भी पूछ लूँ, और एक्सीडेंट की लोकेशन पर विवाद हो जाता है कि ये लोकेशन तो हमारे क्षेत्र में आती ही नहीं है। तो करते करते रात के दो ढाई बज गए इसी प्रकार से। तो उनसे पूछा गया कि किस प्रकार से अब ये होगा, अब दूसरे थाने को कौन इन्फॉर्म करेगा, जबकि अस्पताल ने तो आपके यहाँ थाने में बुक किया है इस चीज़ को, इस एक्सीडेंट को। तो खैर वो सब इंस्पेक्टर काफ़ी अच्छे थे और उन्होंने मदद की और थाना 113 नोएडा में सूचना दी और बताया कि इस प्रकार से एक घटना हुई थी और इस घटना में ऐसे ऐसे आज हर्षित की मृत्यु हो गई है, तो परिजन पोस्टमार्टम नहीं चाहते हैं और वो बॉडी को ले जाना चाहते हैं, तो इसकी कार्रवाई के लिए आप आगे आए। एक घंटा और हो जाता है, उसमें आगे थाना 113 से और चौकी परथला से एक एसआई आते हैं और काफ़ी देर बाद जब वो सारी चीज़ें तैयार करते हैं, एक पेपर तैयार करते हैं, जो पेपर मेरे पास है, मैं स्क्रीन पे भी दिखाऊंगा। ये पेपर तैयार करते हैं और इस पे चार लोगों के हस्ताक्षर होते हैं, जिसमें एक हस्ताक्षर मेरे भी थे। तो बूढ़े माँ बाप को अपने बेटे के मृत शरीर मिल जाता है और वो रात को ही एम्बुलेंस के द्वारा बस्ती के लिए रवाना हो जाते हैं। अगले दिन सुबह 9-10 बजे करीबन वो पहुंचते हैं बस्ती, 9-10 नहीं शायद 2-3 बजे के आसपास वो पहुंचते हैं बस्ती और उसका अंतिम संस्कार की तैयारी करते हैं। माँ बाप बिल्कुल टूट चुके थे, उनके कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि वो शुरुआत कहाँ से करें, किसके लिए करें और आगे चल के उनका क्या होगा। अगर दोनों बुजुर्गों में से किसी को पहले कुछ हो जाता तो उनकी देखभाल कौन करेगा। पर लड़की उनकी काफ़ी हिम्मती थी, लड़की ने अपने माँ बाप को संभाला और हौसला दिया कि मैं हूँ, और उन्होंने काफ़ी अच्छे से उनकी देखभाल करने का वचन भी दिया। तो ये तो हो गई इस परिवार की कहानी, जहाँ पर ये ये कभी ना टूटने वाला सफ़र है जो उनको रोज़ किसी न किसी बात पे याद आएगा। पर मैं उसके बाद की कहानी आपको बता दूं। उसके बाद जब फरवरी का एक्सीडेंट है, मार्च में मृत्यु हुई थी, तेईस मार्च की घटना है। उसके बाद उनका मुझको फ़ोन आता है। फ़ोन आने पर वो मुझसे बोलते हैं कि जो ये पंचनामा हुआ था, ये पंचनामे की कॉपी पे पुलिस की मोहर नहीं है। तो पुलिस की मोहर ना होने के कारण इंश्योरेंस कंपनी ने हर्षित का इंश्योरेंस को रोक दिया और कहा कि आप पहले पुलिस का ये मोहर लगा हुआ पर्चा लेके आए। अब ये कॉपी काफ़ी धुंधली थी क्योंकि टाइम भी काफ़ी हो गया था और ओरिजिनल कॉपी उनके पास नहीं थी, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी अपने उसमें जमा कर चुकी थी। अब बचा था फ़ोटो, फ़ोटो के ज़रिए उन्होंने मुझे भेजा। मैंने इस कोशिश करी साफ़ करने की, पर काफ़ी हद तक कामयाबी में मिली और साफ़ भी हो गई। पर इस पूरी प्रक्रिया में मैं थाने पे कम से कम दस से पंद्रह दिन बिना किसी रेफरेंस के, बिना किसी अपने पत्रकार के कार्ड को दिखाए बिना मैं थाने जाता रहा। और थाने जाते हुए मुझे किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ा, पहले उन पर आता हूँ। तो मैं थाने पहुँचता हूँ। थाने पहुँचकर मुझे एक विंडो दिखाई जाती है कि आप वहाँ जाके पता कर लीजिए। तो मैं वहाँ जाता हूँ तो वो कहते हैं कि ये पंचनामा तो एक समझौता है जिसको आप, ये हमारे रिकॉर्ड में नहीं होता और अगर पोस्टमार्टम हुआ होता तो शायद हमारे रिकॉर्ड में होता। तो मैं बड़ा आश्चर्य हुआ कि ऐसा कैसे हो सकता है कि एक पुलिस द्वारा एक पर्चा भरा गया और उसका रिकॉर्ड नहीं है। फिर भी मैं उम्मीद करता हूँ कि किसी तरह से ये कुछ ना कुछ तो रिकॉर्ड होगा इन पे। तो मैं फिर और लोगों के पास जाता हूँ तो मुझे बोलते हैं कि शायद आपको चौकी जाना चाहिए, चौकी में इसका रिकॉर्ड मिल सकता है। तो चलिए मैं फिर चौकी पहुंचता हूं। तो चौकी पहुंचकर मुझे पता लगता है कि चौकी इंचार्ज अगले एक हफ्ते की छुट्टी पर है। एक हफ्ते बाद मैं फिर वहां जाता हूं। जाने के बाद परथला चौकी पर मैं चौकी इंचार्ज से मिलता हूं। तो चौकी इंचार्ज मुझे एक दूसरा बहाना दे देते हैं कि इस कमरे की चाबी मेरे पास नहीं है जिसको, जिसमें रिकॉर्ड हो सकता है, तो आप दो दिन बाद आइए। तो ये आठ नौ दिन हो चुके थे इस बात को। तो मैंने कहा आप ये एप्लीकेशन रख लीजिए और इसमें देख लीजिए, अगर आपको रिकॉर्ड मिलता है या मुझे कोई सही रास्ता बता दीजिए। तो बोलते ठीक है, आप दूसरे दिन आइए।
दूसरे दिन जाने पर मुझे कहा जाता है कि हमारे पास कोई रिकॉर्ड नहीं है और आप एक काम कीजिए कि इसी का प्रिंट निकाल के ले आइए और प्रिंट में ही हम मोहर लगा देंगे। तो मैंने कहा ठीक है, अगर ऐसा कुछ होता होगा, हमें तो इसका पता नहीं कि किस तरह से होता है ये, क्योंकि हमारे सामने कभी ऐसी घटना कभी पहले हुई नहीं है, तो हमें इसकी जानकारी भी कुछ ज़्यादा नहीं है, पर आप स्टैंप लगा दोगे तो ऑब्वियसली इसमें कुछ ना कुछ आप सोच के ही बोल रहे होंगे। तो मैं दूसरे दिन इसका प्रिंट साफ कॉपी लेके जाता हूँ और जाने पर मुझे पता लगता है कि चौकी इंचार्ज साहब बोलते हैं मुझसे कि साहब हमारे पास तो मोहर भी नहीं होती है। तो ये घटना घटते घटते 10 से 12 दिन एक छोटे से कागज़ के लिए जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ, 10 से 12 दिन तक मैं खुद चक्कर लगाता हूँ, जबकि मैं एक पत्रकार हूँ और पत्रकार के साथ-साथ विभागों में कई बड़े अधिकारियों को मैं जानता हूँ जिनका मैंने सहारा नहीं लिया, क्योंकि मैं ये जानना चाहता था कि एक आम आदमी के लिए कितनी मुश्किलें हो सकती हैं और कितना कितना मुश्किल है ये तंत्र जहाँ लोग सुनने को तैयार नहीं होते या मदद करने को तैयार नहीं होते। 10 से 12 दिन तक मैं इसी प्रकार से जैसे कहते गए मैं करता गया, पर बोलते हैं कि आशा कहीं ना कहीं थी मुझे कि कुछ तो कोई कुछ तो लोग होंगे जो सिस्टम में बैठे होंगे, कुछ तो अच्छा होगा। तो मैं फिर वापस थाना 113 जाता हूँ और जाने पर जो फ्रंट डेस्क में कुछ 2 स्टार बैठे थे, मैं उनका नाम नहीं जानता, पर मैं गया उनके पास तो मैंने उनसे फिर से वही अपनी स्टोरी बताई कि मैं इसलिए आया हूँ, ये ये ऐसी ऐसी समस्या है। तो उन्होंने मुझे बड़े खड़े भाषा में, जिस प्रकार के आप देखते हैं कि पुलिस की एक भाषा शैली जो है कई बारी चुभती है जब आप परेशान होते हो, और बड़े अजीब ढंग से उन्होंने मुझसे, ना उन्होंने मुझे बैठने को कहा, ना उन्होंने मुझे मेरी समस्या पे ज़्यादा गौर किया और कहा कि हम इस प्रकार किसी भी कागज़ पे बिना पढ़े आपको मोहर नहीं लगा सकते। मैंने कहा पढ़ लीजिए, देख लीजिए, कोई ऐसी बात नहीं है कि आप समझ लीजिए, हो सकता है मैं कुछ समझाने में गलती कर रहा हूँ तो आप इसको समझ सकते हैं। तो खैर उन्होंने मुझे कोई ज़्यादा महत्व नहीं दिया और मैं ये नोट करता रहा, अपना एक्सपीरियंस बनाता रहा, देखता रहा कि किस प्रकार से आज पुलिस थानों में, चौकियों में किस प्रकार से व्यवहार होता है। तो मैं फिर एक महिला सिपाही मुझे वहाँ दिखी, जिसको देख के मैंने उनसे पूछा कि मैडम ऐसी ऐसी बात है, तो आप शायद आपके पास रिकॉर्ड होता है इसका, जो क्योंकि पोस्टमार्टम भी होते हैं तो ऑब्वियसली थाने में कुछ ना कुछ आपके पास सूचना तो होती ही होगी। तो मैं आज योगी सरकार को बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने महिला को जिस तरह से थाने में रखा, वाकई में आज महिलाओं में जो संवेदनशीलता दिखाई देती है उसी प्रकार से पुरुषों में वो निष्कर्षता भी नज़र आ रही है। तो कहा जाता है कि महिला ना होती उस थाने में तो शायद मेरी मदद समय पर नहीं हो पाती और मैं उन बूढ़े माँ बाप की मदद भी नहीं कर पाता। तो मैं उस महिला के पास पहुंचा, महिला को मैं मिला, उनको मैंने अपनी बात समझाई, उन्होंने मेरी बड़ी प्यार से मेरी बात समझी। और मैं बताऊं, उनका सबसे बड़ी बात, जहां जातिवाद की बात होती है और यादव समाज को लेकर पुलिस में कोई ख़ास अच्छा प्रभाव नहीं है, वहीं ज्योति यादव नाम की लड़की ने मेरी बात को बहुत ध्यान से सुना। ध्यान से सुनने के बाद उन्होंने मुझसे कहा कि आप को मैं लेके चलती हूँ, कहाँ पर आपको ये सारा रिकॉर्ड मिल जाएगा। तो मैंने कहा ठीक है मैडम, आप मुझे बता दीजिए। वो तो सबसे बड़ी बात कि वो मेरे साथ खुद उठ के वहाँ तक गई, जो मुझे बहुत अच्छा लगा। और अच्छा लगने के साथ साथ उन्होंने फिर मुझे प्रिया मलिक नाम की एक सिपाही से और मिलाया। वो उनसे भी एक कदम और आगे अच्छी, उन्होंने मेरी बात फिर सुनी। उन्होंने कहा ठीक है, मेरे को डेट वो बताइए, मैं दो मिनट का समय दीजिए, मैं अभी देखती हूँ। बड़े प्यार से उन्होंने मुझे वहाँ पर सुना और समझा और उन्होंने फटाफट कंप्यूटर में वो डेट डाली, वो नाम डाला और उनके सामने वो रिकॉर्ड आ गया। तो उन्होंने वो रिकॉर्ड का प्रिंट लिया। मैंने रिक्वेस्ट करी ये तो ज़्यादा अच्छा है, मेरे मेरे हाथ में जो कागज़ है उससे अच्छा ये आपके आपके पास ये रिकॉर्ड है, तो ये तो ज़्यादा बेहतर होगा कि ये तो शायद इंश्योरेंस कंपनी को इससे ज़्यादा बेहतर चीज़ तो हम दे भी नहीं पाएंगे और उन बूढ़े माँ बाप को कुछ भी जो भी रकम उनको मिल पाएगी हमारी मदद के कारण तो शायद बड़ा अच्छा हो जाएगा। तो उस लड़की ने मुझे, प्रियंका मलिक ने वो मुझे प्रिंट दिया। प्रिंट दे के उसने मुझे स्टैंप लगा के बाकायदा ये स्टैंप लगाई, स्टैंप लगा के साइन करके मुझे दिया कि ये आपकी। तो शायद वो ज्योति यादव और प्रियंका मलिक को पता भी नहीं होगा कि मैं किस तरह से इस चीज़ को देख रहा हूँ, इस पूरे घटनाक्रम को किस तरह से अपने दिमाग में बना रहा हूँ कि क्या थाने पे जाने पे आदमी के अंदर किस तरह की सोच पुलिस वालों के प्रति आती है और किस प्रकार से लोग थाने को देखते हैं। तो मित्र पुलिस की जो भावना है ना, वो तभी आएगी जब हम संवेदनशील हो जाएंगे। और मैं योगी आदित्यनाथ जी को बहुत बहुत बधाई देता हूँ इस बात की कि उन्होंने वाकई में ये पहलू शायद कहीं ना कहीं उनके साथ भी घटा होगा या उनके जानने वालों के साथ घटा होगा, तभी उन्होंने इस चीज़ की हमेशा से आगे रखा कि महिलाओं को आगे आना होगा। पुरुषों में वो संवेदनशीलता बची नहीं है शायद। मैं एज पुरुष होकर बोल सकता हूँ कि जिस तरह की खड़ी बोली का इस्तेमाल करते हैं, जिस तरह का व्यवहार वो रखते हैं कि अपराधी और वादी दोनों के बीच में जिस तरह का संवाद होना चाहिए वो नहीं रखते हैं, और एक अजीब से रूप से तो लोग पुलिस वालों से दूरी बना के रखते हैं। कहते हैं कि कहावत भी आपने सुनी होगी जहाँ कर कहा जाता है कि पुलिस वालों की दोस्ती और दुश्मनी दोनों बुरी है।
तो उसी प्रकार से मेरे को थोड़ा सा अच्छा एक्सपीरियंस हुआ, तो मेरे को लगा कि मुझे इस पर कुछ करना चाहिए। जो अच्छे लोग हैं उनको प्रोत्साहन होना चाहिए, उनके लिए उनका नाम आगे आना चाहिए। ज्योति यादव और प्रियंका मलिक दोनों मुझे नहीं जानते और शायद अगर ये प्रोग्राम उन तक पहुंचेगा तो शायद मेरी मेरी सूरत देख के उनको यकीन हो जाए। और ऐसे ऐसे इस तरह के ऑपरेशंस जिसको बोलते हैं हिडन ऑपरेशंस हमेशा होते रहने चाहिए और किस कोई अच्छा काम करे उसकी सराहना होनी चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। तो मैंने इनके उच्च अधिकारी को फ़ोन किया, एडिशनल डीसीपी ShaktiAvasthy को मैंने फ़ोन किया और मैंने उनको बधाई दी कि आपकी टीम जो टीम में जो महिलाएं हैं वो बड़ा अच्छा कार्य कर रही हैं और जिस तरह से उन्होंने मुझे हैंडल किया, शायद मैं आपका नाम लेता तो मुझे चाय भी पूछती, पानी भी पूछते, पर मैंने जिस तरह से इसको पूरे घटनाक्रम को मैंने कैप्चर करने की कोशिश करी और मुझे वाकई में बहुत खुशी हुई कि महिलाएं वाकई में आगे बढ़ रही हैं और महिलाओं की ज़रूरत इस भारत देश को वाकई में ही है। थाने जाने का मतलब मैं फिर बता दूं, थाने अब लोगों के मन में एक बड़ा अजीब सा विचार रहता है जहां पर सब सोचते हैं कि थाना जाना मतलब कोई अपराध हो गया या कोई आपके साथ लूट हो गई या आपके साथ ठगी हो गई। थाने से कोई इस चीज़ का मतलब नहीं होता कि आप हमेशा गलत शिकायतों को लेके या शिकायत को लेके या किसी अपराध को लेके ही थाने जाते हो। थाने में जाने का कई कारण हो सकते हैं और कई कारणों में आपके जैसे आपका पासपोर्ट से लगी इंक्वायरी हो सकती है, आपको कोई ना कोई आपके एड्रेस प्रूफ के लिए कुछ ना कुछ थाने से संबंधित कई काम होते हैं। तो थाना आप इस तरह से अगर सजो के रखेंगे, इस तरह से समझा के रखेंगे कि भैया कुछ हेल्प डेस्क भी इस तरह के होने चाहिए जहां लोग आके आराम से थाने में अपनी बात रख सकें, कोई सुनने वाला सही व्यक्ति हो, तो मित्र पुलिस बनने में उत्तर प्रदेश को समय नहीं लगेगा। और मैं योगी आदित्यनाथ जी को फिर कहूँगा, उन्होंने बहुत अच्छी पहल करी जो महिलाओं को ज़्यादा से ज़्यादा थानों में बैठाने की कोशिश करी और ऐसी महिलाओं को मेरा मेरी तरफ से सैल्यूट है कि जो अनजाने लोगों को भी मदद कर रही हैं और अपनी भाषा शैली से बहुत अच्छे से उन्होंने मुझे अटेंड किया और ऐसी मैं समझता हूँ कि वो बाकी लोगों के साथ भी इसी प्रकार का व्यवहार रखती होंगी। तो मैं उन सभी को बहुत बहुत बधाई देता हूँ, ज्योति यादव, प्रियंका यादव और एडिशनल डीसीपी ShaktiAvasthy जी को मैं बधाई देता हूँ कि आपकी टीम वाकई में बहुत अच्छा काम कर रही है। स्पेशली महिलाओं के लिए मैं बोलूँ और थोड़ा सा मैं पुरुषों के लिए कहूँ कि थोड़ा सा उनको और दुरुस्त होने की ज़रूरत है कि हर आदमी को आप एक ही डंडे से ना हाके, कोई कुछ भी हो सकता है पर उसकी मजबूरियां कुछ भी हो सकती हैं, कितना परेशान होके थाने पहुंचता है या उसकी थाने की मदद के कारण कोई उसकी बहुत बड़ी मदद हो सकती है, ये हमें देखना चाहिए। तो आज भारत एट नाइन में मैंने सोचा कि क्यों ना हम इस तरह के लोगों की भी चर्चा करें और क्यों ना हम इस तरह के कार्यक्रम भी करें जिसमें कि हमारे आने वाले समय में जो इस तरह की मदद हम लोग एक दूसरे की करते हैं और एक दूसरे को प्रोत्साहन करते हैं, तो ये भी होना चाहिए और एक दूसरे को हम इसी तरह से आगे बढ़ा सकते हैं। और इन लोगों को और अच्छा लगेगा कि जब कोई अनजान आदमी आके पीछे से इस तरह का कोई प्रोग्राम बना देता है तो शायद ये और अच्छे से, एक बोलते हैं ना कि मैं मैं आपको उस, उस श्रेणी में नहीं रखता, पर बोलते हैं कि किसी ने इंसान के रूप में ही भगवान होता है, तो कभी ना कभी इनको इस तरह के दर्शन होंगे, इनको अच्छा करेंगे तो इनको भी अच्छा ही फल मिलेगा और इनको अच्छे ही प्रोग्रेस मिले। ज्योति यादव बहुत बहुत मुबारक और प्रियंका मलिक बहुत बहुत मुबारक आपको। इसी प्रकार से आप काम करते रहें और किसी लालसा में ना रहें और आपको एक दिन कामयाबी ज़रूर मिलेगी और आप बहुत अच्छा आप आगे भी करते रहेंगी, ऐसी मेरी उम्मीद है। इसी प्रकार से लोगों की मदद करते रहें। आपकी मदद से एक बूढ़े माँ बाप को बहुत एक छोटी सी धनराशि जो शायद उनके जीवन के लिए काम आएगी, जो आपने इस मदद से करा है, तो उनको वो घर तक वो धनराशि पहुंचेगी, शायद वो बुढ़ापा उसके सहारे कुछ काट पाए, क्योंकि जिस प्रकार से हर चीज़ की कीमत है तो फ्री में तो कुछ मिलता नहीं है, आप समझ सकती हैं। तो आपकी ये मदद उनके परिवार को चलाने में बहुत कारगर होगी, तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो भारत एट नाइन में आज मैं इस प्रोग्राम को रोज़ समीक्षा करते हैं, तो आज मैंने सोचा किसी का धन्यवाद करने के लिए भी मैं ये प्रोग्राम करूं। तो भारत एट नाइन देखते रहिए, कल हम इसी प्रकार से किसी न किसी और मुद्दे पे बात करते रहेंगे, कोई ना कोई समीक्षा करते रहेंगे, सरकारों को घेरते रहेंगे, विपक्ष को समझाते रहेंगे और हमारा काम यही है। तो भारत एट नाइन देखते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।